रांची के जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम में करीब एक हफ्ते से दुनिया की दिग्गज टीम पेरिस में आयोजित होने वाले ओलंपिक टिकट के लिए जद्दोजहद कर रही है। आज तय हो जाएगा कि आखिर वो कौन सी टीमें हैं जो जुलाई अगस्त में होने वाले खेलों के महाकुंभ में जगह बना पाएगी। आज जो चार टीमें सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की की है, उनमें भारत, जर्मनी, अमेरिका और जापान है। भारतीय टीम के सामने आज जर्मनी की चुनौती होगी। जर्मनी दुनिया की पांचवीं नंबर की टीम है, लिहाजा मेजबान भारत के सामने इस दीवार को लांघने की जोरदार मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। जर्मनी ने ग्रुप चरण में भी धमाकेदार खेल दिखाकर सभी को बेहतरीन फॉर्म का संकेत दिया है। भारत ने ग्रुप बी के अपने पहले मैच में अमेरिका के खिलाफ एक शून्य से शिकस्त झेली थी। इस हार के पीछे पेनल्टी कॉर्नर को गोल में तब्दील नहीं करना रहा। अगर इस मैच में भारत मिले मौके को गोल दागने में सफल होती तो पहले मैच में ही टीम जीत के साथ टूर्नामेंट का आगाज करती। हालांकि शिकस्त के बाद भारतीय टीम ने जबरदस्त वापसी की थी। पहले न्यूजीलैंड और इसके बाद इटली के खिलाफ इतना धमाकेदार खेल दिखाया है कि सभी मुरीद मेजबान टीम के हो गए। इटली के खिलाफ तो भारतीय लड़कियों ने गोलों की बारिश ही कर दी। उदिता, सलीमा टेटे, नवनीत ने तो ताबड़तोड़ हमले कर पांच एक से बड़ी जीत दिलाई। भारत के सामने चुनौती सेमीफाइनल में जर्मनी से है, लिहाजा टीम की कोशिश इस दीवार को पार करने की होगी। भारत के सामने सबसे बड़ा मसला पेनल्टी कॉर्नर को गोलों में तब्दील करने का रहा है। पिछले दो मैचों में अपनी कमियों को सुधारा भी है, जिसका नतीजा भी निकला। इससे और बेहतर करने की कोशिश आखिरी चार के जंग में होगी। भारत का डिफेंस भी पिछले मैचों में मजबूत नजर आया है। उम्मीद है कि जर्मन आक्रमण को इसे भेदने में दिक्कत होगी। अभी जिस तरह का फॉर्म उदिता, सलीमा टेटे, ब्यूटी डुंगडुंग, नवनीत ने प्रतियोगिता में दिखाया है, इससे टीम के हौसले बुलंद हैं। झारखंड के भी चार प्लेयर भारतीय टीम में शामिल हैं। निक्की प्रधान, ब्यूटी डुंगडुंग, सलीमा टेटे और संगीता कुमारी, इनसे भी घरेलू दर्शकों को काफी उम्मीद होगी। सभी की ख्वाहिश होगी कि इनके प्रदर्शन से भारत ओलंपिक में हिस्सा लेने का सपना पूरा करे। मालूम हो कि ओलंपिक क्वालिफायर में कुल आठ टीमें रांची में घमासान कर रही है। जो भी टूर्नामेंट में शीर्ष तीन टीमें होंगी वही जुलाई अगस्त में होने वाले खेलों के महाकुंभ में क्वालिफाई करेगी।